अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वतना घंटी बजा देना, ताके जब मैं ओनलाइन आऊ तो तुम्हारे फोन की भी घंड नमस्कार जैहिन वन्दे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे सीटेट रिचल्ड 2021 ल सब्सक्राइब कर रहा है, इसको देखेंगे और दोस्तो 25 फरवरी जिया दोस्तों आज की मुहीं भी यही थी कि दोस्तो रोजगार पर आज बाते हो, तो इस समय दोस्तों देखें मोधी जॉप दो एक मिलियन से जादा टूइट्स हो चुके हैं, मोधी रोजगार दो 23,000 स दोस्तों पहले इसको हम आपके सामने रखते हैं, जी हां दोस्तों मामला क्या है, क्यों बच्चे परिशान इसको जरा समझते हैं, एडरेट जूनियर सिचक भरती पर दूसरी बार लगा ग्रहण, आई कोट ने एक मार्च तक लगाई रो, जारी नहीं हो सकाता विज्यापन, जी हां दोस्तों ये पूरा मामला है, अभी तक सोची ये वेकेंसी आई नी दोस्तों और दो दो बार अब इसमें इस्टे लग इसलिए बच्चे पर इसान है, ये हैस्टेक क्यों ट्रेंड कर रहा है, कि दोस्तों कोई वेकेंसी निकलती है, सालों साल वो लटकी रहती है, पेपल लीक हो जाता है, या दोस्तों धंदली हो जाती, देखिए आपको पता होगा, सीटेट शात्रों के साथ बड़ा दोखा ह इसलिए पता होगा, जी हां दोस्तों आपको ये बात इसबार को पक्ता पता चलिए ओगी, इस सीटेट का पेपर वाट्जब पर वाइरल हो गया था, और जी हां, काफी दोस्तों न्यूस चैनल के मादिम से आपने इसको देखा भी होगा, तो अगली अप्लेट दोस्तों बात करेंगे TGT PGT भर्ती 2021 इस सब्ता सुरू होने वाली है TGT PGT के 15,508 पदों पर भर्ती अभ्यरतियों का इंतजार होगा कत्म जी हाँ दोस्तों इतने लंबे समय से बच्चे इंतजार कर रहे है कि इसका जो विक्यापन था पहले आ चुका है लेकिन उसको निरस्त कर दिया गया फिर दोस्तों वही है कि दुबारा से बच्चे परिसान है इसलिए दोस्तों ये हैश्टेक को अट्रेट करा जा रहा है कि आने वाले टाइम में बच्चों को परिसान ना होना पड़े, अगर कोई भरती दोस्तों निकलने वाली तो वो निकले, ऐसा नव दोस्तों कभी कोड से उसमें इस्टे लग जाता है कभी कुछ, कभी कुछ, ठीक हैं, पूरी अप्डेट को भी आम इस वीडियो में कवर एक और अप्डेट आप तिसका हमें रखते हैं, यूपी में अगर दोस्तों आप रहते हैं, आई एस, आई प्लीएस, प्लीएस, यूपी ट्रबल एक त्री कोचिंग, अभ्योत्य कोचिंग में टैब्डेट किसे मिलेगा, जल्द जारी होंगे पातरतया नियाव, ठीक है एक त्री जनुरी 2021 रिजल्ट जारी, जी आँ दोस्तों कि आपका रिजल्ट जारी हो जोच उका है सोसल वीडिया पर बास हो रही है, तरहत रहएं तरह की और रिजल्ट के यह हमने आपको बता रखें साइट, रिजल्ट क्लिए सिर्फ dl.result.com जी आँ दोस्त आप इस वे से आप सबसे फिल अपना रिजल डाउनलोड कर पाएंगे और इसका दोस्तों जो लिंक के था कमेंट बॉक में नीचे दिया गया है अगर आप अपना सीटेट का रिजल डाउनलोड करना चाहते हैं तो देखिए एक तो आपको अपने रोल नमबर की जरूद पड़ेगी दू अपने आपने नमबर मिला लिया होगा लेकिन दोस्तो बात है फाइनल अंदर की गिंग प्रत्म ऐसे पर सब्सेंगए अब तो आपको आपती है जो किसके फाइनल या और शकुट है तो आप आप दोस्तों जो हमारी नई आंसर किया है कि इसको फाइनल आंसर किया है एक और अब्लेट दोस्तों आपके सामें रहते हैं इन फर वीडियो में देते रहते हैं आपको बता दे दोस्तों जनरल में ऐसे बहुत से चात्र हो सकते हैं ठीक है जो कि 85 से लेके 89 नंबर तक होगे एक दिया 80 भी वोता थे दोस्तों कि 85 मानिये ठीक है और दीक्यों OBC कटेग्री SC कटेग्री HD कटेग्री यहां पर दोस्तों बहुत से से बच्चे होंगे जो 75 से लेके 81 तक होगे, आपको पता है कि ओगी सी यह स्टी एश्टी एश्टी आप फिश्कल हैंटी कैफ के लिए जो पासिंग नमर होते हैं, वह होते 82, बाके दोस्तों जेनरल के टिक्री लिए जो पासिंग मार्क होता है, ठीक है, एक और अपडेट आयती है इसको जर आप में देखा कि नहीं, देखे राउल गांदी जी का ट्वीट का कि सच कितनी खूबी से सामने आता है, नरेंद मोधी स्टेडियम, अडानी एंड, रिलाइंस एंड, जैसा कि अधिश्टा में, हम दो हमारे दू, जीयां दोस तो यह अपडेट गुजरात से थी, तो मैं आपके सामने टख दिया, ठीक है न, अब इस टेडियम का नाम दोस्तों सुचिए हमारे देश के प्रदार मंस्ती जी के नाम से हो गया है, यह पूरी अपडेट है, ठीक है बाकी जाद इस पर बात ही नहीं करेंगे, तो यहां हो कोई वेकंसी समय से पूरी होगी, अब पाता चले दोस्तों वेकंसी आजा जाजा और अगले 3-4 साल तक लटकी रहे, अटकी रहे, क्या मतलब है ऐसी वेकंसी का, आपको बता दे गाईस जो हमारी यह भरती आर इतने एडेट वाले, इसका दोस्तों रिजट था, रिजट त इसके पहले साथना देश में खामी की वज़े से जाय समय पर विग्यापन जारी नहीं हो सका था, आउनलाइन आविदन के समय सारडी में भी बतलाव किया गया था, एडेट जूनियर हाई स्कूलों की सिच्छक बरती के दजार बढ़ता जा रहा है, सरकार ने निमा वली में संसोधन करने के एक साल बाद, रिक्त पदों पर भरती कराने का आदिश दिया था, इमताहन कराने का जिम्बा परिच्छा निमक प्रादिकारी उस्तर पर देश, प्रियाग राज को सौपा गया है, भरती के लिए अब तक 37 देश, 18 जनवरी तथा 10 वा 19 फर्वरी को जारी हो चुकिये, 10 फर्वरी को जारी आदिश में, कई गल्पियों होने के कारट सासन को संसोधित, ठीक जो संसोधित आदिश पा 19 फर्वरी को जारी करना पड़ा था, परिच्चा संस्ता को 25 फर्वरी को भरती का विध्यापन जारी करना था, इसके पहले ही हाई कोट ने भरती पर इस्थगना देश चारी कर दिया, इस्टे लग गया गाईज, ठीक नियमा वली में संसोधर का विरोध, योगी सरकार ने सिच्चक भरतियों में मेधावियों क सब्मत नहीं है, नया मूर्थी वेव कुमार बिर्डला ने यता इस्तितिक आदेश देते वे, कहा कि इस मामने में सरकार क्योर से जवाब दाखी लें, लेकिन वह रिकॉर्ड पर नहीं है, इसलिए एक मार्च प्रकरण की सुन्वाई फूप दी, तो गाईज, ये देख र हैं, तो गाईज हमने ट्विटर का भी लिंक हमने कमेंट वॉक्स में दे रखा है, आप लोग हमें जाकर फालू कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप ट्विटर यूज करते हैं तो आप हमें फालू करिएगा, और हम भी आपके साथ है मोधी रोजगार, तो जियां दोस्तों रो कारेंटी नहीं होता कि दो साल के बाद आपका क्या होगा, एक साल के बाद क्या होगा, सब भगवान वरोस्य होता है, ठीक है, तो अगर आप 200 TGT-PGT बढ़्टी के इंतजार कर रहें तो इस सब्ता सुरू होने वाली है TGT-PGT के 15,508 पदों पर भर्टी अब बेर्टिय के लिए अच्छी कबर है, TGT-PGT बढ़्टी के संसूतित विध्यापन सरूरी के इसी सब्ता जारी करने की तयारी है, उत्तर प्रदेश मादमिक सिच्छा सेवा चैर बोर्ड के आविधन के लिए, अलेक से पोटल तयार कराया है, आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश 18 नॉर्मबर के इसका विध्यापन दिरस्ट हुआ, 18 नॉर्मबर से मागे है, 18 दिसंबर, 18 दिसंबर से पहुँचे 18 जनवरी, 18 जनवरी से दोस्तों पहुँचे 18 परवरी, लेकिन आज हमारी तारीक है 25 तारीक, तो सोचे 3 महीना से जादा समय लगपक 100 दिन बीतने को आ ग तो गाइस इसी तरह लाखों बच्चों की जिंदगिया खराब होती है, TGT PGT के लिए लाखों बच्चे आविधन करेंगे सबको पता है, बहले नौकरी तो 15,508 पर ही मिलेगी, लेकिन आविधन करने वालों किसम क्या लाखों में होगी, बस ये पूरा मामल है, अब देख लिए तेकाविदन किया जा सकता है, इच्चों को ये हुआ, दोस्तों जो बच्चे हैं, वो इस वेबसाइट पर अपना पंजियन करा सकते हैं, वही इस कोचिंग में वर्चुवल के अच्छा है, वह ये लर्निंग की सुझा भी होगी, मंडला यूगत लखनो, रंजन करेंगे, अगर आप चाहते हैं कि आपको टैबलेट मिल जाए तो करिएगा, प्रोवेस परिच्चों के समय फारेडी आपको बताते, NDA, CDS की दोस्तों जो तारीक है, पांच मार्स बारा बजे से एक बजे तर, J की दोस्तों पांच मार्स दो से 3, NIT की दोस्तों पांच मार 2 बजे से लेकि 3 बजे से, ठीक है, ये भी दोस्तों फिरको चिन में का, इस देखिया आपको फाइदाए मिलेका फिरी के दोस्तों से कुछ है, आपको पैसा कर्चा नहीं करना है, ठीक है, नहीं ने तो बात की कि आज-कल कि जो कोचिंग्स क्लासे से कितनी महें हैं ये तू आप समझ रहे होंगे चलिक वीडियो कर पर फिर से जली जली बात करने से सीवेसी लेटेस्ट अपडेट के बारे में कि कब तक दोस्तों आपका रिजल्ट और फाइनल आंसर की को जारी कर दिया जाएगा देखिए सूत्रों की मारे तो अब आपका रिजल्ट और फाइनल आंसर की किसी भी समय जारी किया जा सकता है क्योंकि देखिए जो हमारे आंसर की पर आपति दर्ज कराना तरह सब कुछ फाइनल होता है ठीक है तो जाता समय लगेगा नहीं तो जाता समय नहीं लगता है और आपको बता देखिए जो फाइनल आंसर की विल्कुल साथ साथ आएगा रिजर्ट के लिए सिर्फ देखिए जिया दोस्तो बाकि हमने आपके लिए कटा आप बता दिये जनरल के लिए दोस्तो 90 नमबर है अगर आप EWS कोटे में आते तो भी आपको पास होने के लिए 90 नमबर ठीक है